अरे जिंदगी खुद अपनी मेहमान मौत की महफिल में है, सरफरोशी की तमन्ना मौत
Hello guys, welcome to Shield Defence Academy. मैं Nurus Salam Shield Defence Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि बच्चों हम लोग जानते हैं कि हम लोगों का ये जो ऑनलाइन चैनल है ये सारे के सारे लोगों के लिए फ्री है, तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। आज जो टॉपिक हम बात करने जा रहे हैं मैप का दूसरा पार्ट है, और ये जो दूसरा पार्ट है ये बेस्ड है नॉर्थ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका के ऊपर ये पूरा का पूरा एरिया डिस्क्राइब है। देखिए, पहली चीज़ तो नॉर्थ अमेरिका का इंट्रोडक्शन अगर हम बात करते हैं तो नॉर्थ अमेरिका दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है और इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको जाननी है, समझनी है और उसको ध्यान रखना है। जितना ईज़िली आप इसे समझ लेंगे आपके लिए उतना आसान हो जाएगा इसको समझना। चलिए आज हम नॉर्थ अमेरिका की कुछ चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। सबसे पहले देखिए, नॉर्थ अमेरिका की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। इनमें सबसे पहले आता है यहाँ की एक इंटरनेशनल लाइन जिसका नाम है 49 डिग्री लैटिट्यूड। ये यूएस और कनाडा के बीच में बाउंड्री बनाती है और यूएस और कनाडा के बीच में बाउंड्री बनाने की वजह से ये एरिया आपका बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा एक क्वेश्चन ये बनता है जो पेपर में बहुत ज़्यादा आया है, एनडीए में, एसएससी में और आपके एफकैट में, बहुत सारे एग्ज़ाम्स में ये रिपीट हो चुका है और कई बार आ चुका है। वो ये है कि वो कौन सा डिग्री है जो आपका नॉर्थ अमेरिका को दो बराबर पार्ट में डिवाइड करता है। तो ये दो जो पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं इसको अपनी कॉपी पे नोट करके याद कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे तो नौ अगर हम नॉर्थ अमेरिका की बात करते हैं तो नॉर्थ अमेरिका का जो ये मैप है ये आप देख सकते हैं, इसमें बहुत सारे देश यहाँ पे इंक्लूड है। इसके जो मेन मेन देश हैं उसमें कनाडा आता है, यूएस आता है, मैक्सिको आता है, ये सारे एरिया यहाँ पर कवर होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर Canada, US, Mexico, Central America, Greenland, West Indies, ये सारे के सारे एरिया यहाँ पर कवर होते हैं, जिनकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा हमारा इम्पोर्टेंट एरिया हो जाता है। अब जब हम नॉर्थ अमेरिका की बात करते हैं तो नॉर्थ अमेरिका के मैप में आप देख सकते हैं कि इसके एक तरफ यहाँ पर ये आपका पैसिफिक ओशियन है और दूसरी तरफ यहाँ पर ये आपका अटलांटिक ओशियन है। तो इसकी लोकेशन आप आराम से समझ सकते हैं और अगर इसकी लोकेशन को अगर आप समझ जाएंगे तो आपको चीज़ें अपने आप समझ में आ जाएंगी, ठीक है फ्रेंड। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर दो नेशंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक कनाडा, दूसरा आपका यूएसए। कनाडा जो है उसे लैंड ऑफ लिलीज कहा जाता है, ठीक है। ये कई बार आपका एयरफोर्स के पेपर में सीधा सीधा एक फैक्चुअल क्वेश्चन आया है, तो इसे याद रखिएगा। लैंड ऑफ लिलीज किसे कहा गया है, लैंड ऑफ मैपल किसे कहा गया है, ये दोनों कनाडा को कहा जाता है। इसका कैपिटल क्या है, कनाडा का जो कैपिटल है वो कैपिटल है आपका ओटावा, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको यहाँ पर याद रखने हैं। पहला, लैंड ऑफ लिलीज किसे कहा जाता है, लैंड ऑफ लिलीज कनाडा को कहा जाता है। दूसरा, लैंड ऑफ मैपल भी इसी को कहा जाता है, इसका कैपिटल क्या है, ओटावा। चलिए, ये आपका कनाडा का पूरा मैप है। कनाडा में बहुत सारी प्रोविंसेस और टेरिटरीज आती है जो ब्रिटेन और अलग-अलग यूरोपियन नेशंस के अंतर्गत आती है। जैसे ये ग्रीनलैंड को ही देख सकते हैं आप, ग्रीनलैंड देखने में तो कनाडा का हिस्सा लग रहा है, लेकिन ये ग्रीनलैंड डेनमार्क के अंदर आता है, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जो कनाडा के किसी दूसरे कंट्री में आते हैं, ठीक है। कनाडा में आपके बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। दूसरा बड़ा जो कंट्री यहाँ पर है वो है यूएस। अच्छा, कनाडा की एक बात मैं आपको बताना भूल गया कि दुनिया की सबसे बड़ा जो देश है वो है आपका रूस, रशिया, ठीक है फ्रेंड्स। रशिया के बाद सेकंड नंबर पर जो आता है वो आपका कनाडा आता है, ठीक है। तो सेकंड नंबर पे कनाडा है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एरिया वाइज कंट्री जो है वो कनाडा है। नंबर वन पे कौन है आपका, रशिया। चलिए अब उसके बाद आते हैं यूएस। यूएस जो है, यूएस आपका बोल सकते हैं कि एक सबसे एडवांस देशों में सबसे आगे है। ये इसका बहुत टेरिटरी जो है कनाडा से टच करती हुई अलास्का है। अलास्का यूएस का पार्ट नहीं हुआ करता था, लेकिन अलास्का को यूएस ने ख़रीदा है किससे, रशिया से। After world war one Russia से इसने लिया है। इसका कैपिटल क्या है, वॉशिंगटन डीसी। डीसी का मतलब क्या होता है, डीसी का मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट कोलंबिया, ठीक है। तो ये एक जनरल आपको एक जानकारी मैंने दे दी यूएस की, ठीक है। यूएस में सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेटेड सिटी है वो है कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया यहाँ की सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड स्टेट्स में आता है, तो इसे याद रखिएगा। अब जब हम जब भी नॉर्थ अमेरिका की बात करते हैं तो आपके पेपर में नॉर्थ अमेरिका में सबसे ज़्यादा क्या आता है, वो कौन सी चीज़ है जो नॉर्थ अमेरिका की सबसे ज़्यादा आपके पेपर में रिपीट होती है, बार बार आती है, वो है ग्रेट लेक्स। ग्रेट लेक्स जो होती है ये आपके पेपर में कई बार आई है, इतनी बार पूछी गई है कि इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। अब ये ग्रेट लेक्स देखिए, आपकी पांच फ्रेश वाटर लेक्स हैं। नंबर वन पर आपका सुपीरियर, ठीक, उसके बाद मिशिगन, फिर ह्यूरॉन, फिर एरी, फिर ऑन्टेरियो। तो ये इसका ग्रेट लेक का पूरा ऑर्डर है। इन ग्रेट लेक में जो एक क्वेश्चन बनता है कि ये जितनी भी ग्रेट लेक हैं ये बॉर्डर पर है, किसके बॉर्डर पर है, ये यूएस और कनाडा के बॉर्डर पर है, एक्सेप्ट मिशिगन। मिशिगन को अगर हम छोड़ दें तो मिशिगन के अलावा इसको छोड़कर बाकी सारी की सारी लेक्स यूएस कनाडा के बॉर्डर में है। तो प्रॉपरली यूएस में कौन सी लेक पाई जाती है? मिशिगन। तो इसे याद रखिएगा, these are the great lake. इस ग्रेट लेक में सबसे बड़ी है आपकी सुपीरियर। सुपीरियर लेक यहाँ की सबसे बड़ी ग्रेट लेक है। तो इसे फ्रेंड्स याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, एकदम ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर अगर थोड़ा सा और आगे बढ़े तो यहाँ पर लेक्स की कोई कमी नहीं। वैसे तो ये ग्रेट लेक्स आपके पास सामने है। इन ग्रेट लेक्स में एक ख़ास बात यह है कि एक क्वेश्चन आता है जो कई बार पूछा जाता है, ये आपकी सुपीरियर और ये ह्यूरॉन है। सुपीरियर और ह्यूरॉन के बीच में एक कैनाल है जिसका नाम है सू कैनाल। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है सू कैनाल किसके बीच में है, तो सुपीरियर और ह्यूरॉन के बीच में। इसे भूलिएगा नहीं। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। कुछ और लेक्स यहाँ पर पाई जाती हैं नॉर्थ अमेरिका में, बट these lakes basically आपका ज़्यादातर लेक्स कनाडा में कवर होती हैं, जिसमें आपका ग्रेट बियर लेक है, ग्रेट स्लेव लेक है, Great Bear Lake, Great Slave Lake, Athabasca Lake, Reindeer Lake, Lake Winnipeg. ये सारी लेक जितनी भी हैं ये सब आपके कनाडा में कवर होती है, ठीक है। ये मैप पर आप इसके एरियाज़ को देख सकते हैं, ठीक है। ये आपका बियर लेक, नीचे फिर स्लेव लेक, फिर आपका एटाबास्का लेक, फिर रेनडियर लेक, फिर आपका नीचे विनीपेग लेक। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सारी लेक आपको दिख जाएगी। इन लेक की खास बात क्या है, पेपर में क्वेश्चन आता है नॉर्थ से साउथ में से अरेंज करने को। तो नॉर्थ से साउथ में अरेंज करने के लिए आपको ये मैप पर इसको दो तीन बार फ्रेम करना पड़ेगा। जब इसे फ्रेम करेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास अगले नंबर पे आता है ग्रेट लेक्स में। आपका पास जो अगला ग्रेट लेक में आता है वो है आपका सुपीरियर लेक्स। तो हम लोग बात कर चुके हैं, इसकी शॉर्ट ट्रिक यहाँ पर लिखी हुई है, इसको मत भूलिएगा, इस शॉर्ट ट्रिक को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, होम्स। इसको अगर ध्यान रखेंगे तो आपके पास जो भी दिक्कतें आने वाली है वो सब यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी, ठीक। इसके अलावा यहाँ पर सॉल्ट लेक यूएसए में पाई जाती है, लेक मेड पाई जाती है, ये भी यूएसए में है। लेक ओजार्क जो है ये भी आपका मिसौरी यूएसए में पाई जाती है, तो इसे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। These lakes are important, ठीक है। अब हम यहाँ लेक्स से हमने देख लिया है, लेक से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और रिवर्स ऑफ यूएसए को देखते हैं। तो रिवर्स में जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले रिवर आती है मिसिसिपी मिसौरी, यहाँ की सबसे बड़ी। ये बर्ड फूड डेल्टा बनाती है।
और सेंट लुइस में लोकेटेड है। इसकी जो मेजर ट्रिब्यूटरी है वो है ओहियो रिवर और ये रेड रॉक मोंटाना से ओरिजिनेट होती है और गल्फ ऑफ मैक्सिको में जाकर अपने आप को डिबंच करती है या ख़त्म होती है। उसके बाद दूसरी बड़ी नदियों में आपके पास आती है सेंट लॉरेंस। सेंट लॉरेंस यहाँ की सबसे इनलैंड बिजिएस्ट रिवर है। ये लेक ओंटारियो से ओरिजिनेट करती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाता है, और गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस में जाकर गिर जाती है। फिर उसके बाद दूसरी लेक्स में आती है कोलोराडो। कोलोराडो रिवर की जब हम बात करते हैं तो कोलोराडो रिवर जो है आपकी, ये आपका <clears throat> ग्रैंड कंट्री से ओरिजिनेट होती है, गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में जाकर डिबंच हो जाती है। और इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट है Hoover Dam, Hoover and Boulder Dam are the main dam of this river, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इसके बाद कोलंबिया रिवर है आपका, इसकी कोलंबिया रिवर में इसका डिबंच पॉइंट पूछा जाता है तो पैसिफिक ओशन, और इसकी एक ट्रिब्यूटरी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्नेक रिवर, इसे याद रखिएगा। बाकी इसमें कोई ख़ास बात नहीं है जो आपको जाननी रहे, आप नीचे के फैक्ट्स स्क्रीन रोक रोक के पढ़ सकते हैं। बाकी Sacramento river, San Joaquin river, Rio Grande, ये रियो ग्रैंड जो रिवर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनका डिबंच पॉइंट थोड़ा सा ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। ये रियो ग्रैंड यूएस और मैक्सिको के बीच में बाउंड्री बनाती है, तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है यूएस और मैक्सिको के बीच में बाउंड्री बनाने वाली रिवर कौन सी है, तो आपका रियो ग्रैंड, और ये गल्फ ऑफ मैक्सिको में जाकर डिबंच होती है, ठीक है। अब जो अगली रिवर है वो आपकी है मैकेंजी। मैकेंजी रिवर्स को अगर हम देखते हैं तो मैकेंजी कनाडा की सबसे लंबी नदी है। ये फिंडे रिवर ब्रिटिश कोलंबिया से ओरिजिनेट होती है और बीफोर्ट सिटी में जाके डिबंच करती है, ठीक है फ्रेंड्स। फिर आता है यूकॉन। यूकॉन की अगर हम बात करते हैं तो ये बेरिंग सी में जाके ख़त्म होती है। फिर अगली रिवर आती है आपकी नेल्सन। नेल्सन की बात करें तो हडसन बे में जाकर गिरती है। सस्कैचुअन रिवर ये लेक विनीपेग में जाकर डिबंच होती है। पीस रिवर ये लेक अटाबास्का में। तो यहाँ पे बहुत सारी रिवर्स है, लेकिन यहाँ की सबसे बड़ी रिवर में आपकी मैकेंजी है। देखिए ये आपकी रिवर का पूरा पैटर्न यहाँ पर बना हुआ है, आप इस पैटर्न को ध्यान कर सकते हैं और देख सकते हैं और इसको समझ सकते हैं। जितनी आसानी से आप इसको ड्रॉ कर लेंगे आपके लिए उतना अच्छा है। फ़िलहाल इसका पीडीएफ मैं आपको अब यूट्यूब चैनल के लिंक के साथ अवेलेबल करा दूंगा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इसको समझने में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Important mountain ranges of North America. तो नॉर्थ अमेरिका की इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंजेस में ब्रुक रेंज आती है, ये अलास्का में आती है। अक्सर पूछा जाता है ब्रुक रेंज कहाँ है, तो अलास्का में, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो दूसरा है अलास्का अलूची एलूटियन रेंज, ठीक है, ये आपका यहाँ पर आपको दिख सकता है, ये वाला जो एरिया है पूरा आपका इसका एरिया कवर हो रहा है, ठीक है। फिर आपका वेस्टर्न कॉल्डेरा, वेस्टर्न कॉल्डेरा जो है ये इसके नीचे वाला एरिया है, आप देख सकते हैं। इसमें बहुत सारे एरियाज, बहुत सारे रेंजेस इंक्लूडेड है। Coast mountain, Cascade range, Cascade range का ही पार्ट है सियारा नेवादा, जो दुनिया की सबसे बड़ी फोल्ड ब्लॉक माउंटेन है, सॉरी ब्लॉक माउंटेन है, इसे याद रखिएगा। फिर इसके बाद रॉकीज़। तो अगर वेस्टर्न कॉर्डिलेरा की बात करते हैं तो यहाँ पे तीन हिस्से हैं, coastal mountain, Cascade range and Rocky Mountains, इसे याद रखिएगा। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया है कि इसके कितने हिस्से हैं, तो इन हिस्सों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। कास्केड, कास्केड का हिस्सा है सियारा नेवादा, ये दुनिया की सबसे बड़ी ब्लॉक माउंटेन है, ठीक है फ्रेंड, इसको ध्यान रखिएगा। और रॉकीज माउंटेन दुनिया की लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज में से एक है। वैसे दुनिया की सबसे लंबी माउंटेन रेंज आपकी एंडीज़ है, लेकिन उसके बाद दूसरे नंबर पर कौन सी आती है, रॉकीज़। तो आपका वेस्टर्न स्लेडा के बाद फिर बहुत सारे छोटे मोटे आपके यहाँ पर चीज़ें पाई जाती हैं। इसमें हेनरी माउंटेन है, हेनरी माउंटेन के अलावा आपका सियारा माड्रे है, वेस्टर्न माउंटेन है। सियारा माड्रे के बाद आपका सैन एंड्रियास फॉल्ट, यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दुनिया की सबसे बड़ी फॉल्ट पाई जाती है, San Andreas fault. San Andreas fault दुनिया की सबसे बड़ी फॉल्ट है, इसे ध्यान रखिएगा। यहाँ पर एक एक्टिव वॉल्केनो पाया जाता है अलास्का में, अनयाचक जो है, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर आपका बहुत सब सबसे लंबी कोस्टल लाइन जो है यहीं पर पाई जाती है वेस्टर्न कोस्ट पर। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है फ्रेंड। तो आई होप कि आपको ये नॉर्थ अमेरिका का पहला पार्ट समझ में आया होगा। इसमें हमने बात किया कि नॉर्थ अमेरिका के फिजिकल फीचर्स और उसकी बेसिक क्राइटेरिया के बारे में। जितना भी हो सकेगा आप इसे बार-बार कई बार सुनिएगा, जितनी बार आप इसे सुनेंगे तब आपको ज़्यादा क्लियर होगा और क्वेश्चंस भी यहीं से क्लियर होंगे। ओके फ्रेंड्स, तो आई होप कि आपको ये पसंद आया होगा। तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.